सभी किसान भाई को मेरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे Atrazine 50 परसेंट डब्ल्यू पी फार्मूलेशन के बारे में और साथ ही जानेंगे इसका उपयोग हम कौन कौन सी फसलों पर कर सकते हैं एवं इसके उपयोग का समय कब रहता है, यह कौन कौन से खरपतवारों पर नियंत्रण रखता है, इसके डोज के बारे में एवं और भी जानेंगे महत्वपूर्ण जानकारियाँ। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे खेती से संबंधित कोई भी जानकारी आप तक जल्द पहुंचे। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है। तो Atrazine 50 परसेंट डब्ल्यू पी यानी वेटेबल पाउडर फार्मूलेशन में आता है। यह एक व्यापक स्पेक्ट्रम और सेलेक्टिव हर्बिसाइड है एवं साथ ही यह एक सिस्टमेटिक हर्बिसाइड भी है, जिसकी वजह से वह खरपतवार में प्रकाश संश्लेषण और एजीएम की गतिविधियों को रोकता है और खरपतवार नष्ट हो जाता है। सिस्टमेटिक का मतलब यह छिड़काव के तुरंत बाद पौधों की पत्तियों और जड़ों द्वारा तेज़ी से अवशोषित होता है, जिससे खरपतवार को नष्ट होना ही पड़ता है। छिड़काव करते समय ज़मीन में नमी होना बहुत ही आवश्यक है, जिससे हमें बेहतर रिजल्ट मिल सके। अगर हम प्रयोग की बात करें तो फसल जब बुआई से 20 दिनों के लगभग हो जाती है, उस समय हमें इसका स्प्रे करना चाहिए। फसल ज़्यादा बड़ी होने पर इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे फसल में नुकसान हो सकता है और खरपतवार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके बाद हम बात करेंगे इसका उपयोग हम कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से इसका उपयोग हम मक्का और गन्ना फसल पर ही हम इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर इसके डोज के बारे में अगर बात करें तो 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डालना है। अगर खरपतवार कम ज़्यादा हो तो उस हिसाब से हम डोज को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर खरपतवार नियंत्रण की बात करें तो ये चौड़ी एवं सकड़ी दोनों तरह के खरपतवारों पर नियंत्रण करता है, जैसे धूप घास, छोटी दूधी, बिच्छू घास, सावा घास, मोथा घास, बोखना घास, पत्ता चट्टा, गाजर घास, जंगली चौलाई इत्यादि खरपतवार पर नियंत्रण करता है। किसान भाई, अगर आपको Atrazine 50 परसेंट डब्ल्यू पी के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।